हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, सबसे पहले हम देखेंगे टेबल में हम रो कैसे INSERT करते हैं, टेबल को ALTER कैसे करते हैं और जो रोज ऑलरेडी इंसर्टेड है टेबल में उसको अपडेट कैसे करते हैं। तो पिछला वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो प्लीज पहले वो देखिए, वहां पे हमने बताया था टेबल कैसे बनाते हैं। आज हम देखेंगे उस टेबल में रोज कैसे डालते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, ओपन करते हैं हमारा सीक्वल सर्वर और सीक्वल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो। तो दोस्तों हमने पिछले वीडियो में एक टेबल बनाई थी स्टूडेंट्स कॉलेज डेटाबेस में, बट इस टेबल में कोई डेटा नहीं है अभी। तो हमको इसमें कुछ डेटा डालना हो तो हम कैसे डेटा डालेंगे, तो उसके लिए हमारा कमांड होता है insert into then the name of your table. तो हमारा स्टूडेंट्स टेबल है एंड then values. तो ये आपको याद रखना, ये आपका सिंटेक्स होता है। अब वैल्यूज में जितने आपके कॉलम हैं उतनी आपको यहाँ पे वैल्यू पास करनी होगी। Let's say student मेरा सौ है, ओके, सौ is my student I D. फिर मेरा नेम है अतुल, लास्ट नेम है गुप्ता, ब्रांच है C S C computer science engineering, semester है थर्ड सेम। सो ये मेरी एक रो हो गई, ये मेरी एक रो हो गई इस टेबल के अंदर, because इसमें मेरी पांच कॉलम थे तो मैंने यहाँ पे पांच वैल्यू पास कर दी। ठीक है, तो मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो क्या हुआ, वन रो अफेक्टेड, मतलब एक रो INSERT हो गई है इसमें। Let me copy this and paste four times, तो मेरी चार रो INSERT हो जाएगी। तो मैं सबके एक बार आईडी बदल देता हूं और डिटेल्स भी थोड़ी चेंज कर देता हूं यहाँ पे। तो अब मैं ये तीन रो एग्जीक्यूट करता हूं, तो अब मेरे पास चार रो हैं इस टेबल में। तो मैं कैसे देखूंगा, या तो मैं सेलेक्ट कमांड चला लूं, ठीक है, जो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पर एक बार को आप मान लीजिए सेलेक्ट कमांड यूज में आता है रिकॉर्ड फैच करने के लिए जो भी टेबल में है। ये हम डिटेल में देखेंगे बाद में। तो मैंने इसको एग्जीक्यूट करी तो ये मेरे पास टेबल आ गई। ठीक है, टेबल में जो भी डेटा डाला था वो आ गया। अब मान लीजिए मुझे सिर्फ दो कॉलम में डेटा डालना है, मुझे सिर्फ स्टूडेंट आईडी डालना है और मेरे को लास्ट नेम डालना है, बाकी मुझे डेटा नहीं डालना। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, उस केस में मेरे को कॉलम नेम पास करने होंगे। Again my syntax will remain same, syntax मेरा वही रहेगा।
मुझे मुझे डालना है वन ज़ीरो फोर और लास्ट नेम एज गोयल। ठीक है, मेरे को सिर्फ दो एंट्री डालनी है, बट अगर मैं अभी चलाऊंगा तो अभी एरर आ जाएगा क्योंकि ये पांच एंट्रीज और पांच वैल्यू मेरे से उम्मीद कर रहा है। ओके, because यहाँ पे पांच कॉलम है। तो अगर मैं यहाँ भी एग्जीक्यूट करता हूँ it will throw me an error. ठीक है, because यहाँ पे जितने कॉलम नेम मैंने दिए हैं और कॉलम वैल्यू पास करी है वो नंबर ऑफ कॉलम से मैच नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो मुझे क्या करना होगा, आफ्टर my table name मुझे यहाँ पे कॉलम के नेम देने होंगे जहां पे मैं वैल्यू पास कर रहा हूँ। तो मैं स्टूडेंट आईडी पास कर रहा हूँ और मैं लास्ट नेम पास कर रहा हूँ। ठीक है, अब मैं इसको चलाता हूँ तो अब कोई एरर नहीं आएगा। अब मैं दोबारा से सारे रिकॉर्ड फैच करता हूँ तो जो मैंने वैल्यू नहीं डाली, जो मैंने वैल्यू नहीं डाली वो मेरे को नल आ जाएगा यहाँ पे, because ये मैंने वैल्यूज पास नहीं करी है। तो ये हमारा होता है INSERT इनटू स्टेटमेंट, जो टेबल में वैल्यू ऐड करने के काम आता है। उसके बाद हमारा होता है how we can alter the table. अब जैसे टेबल बनी हुई है, ये जो टेबल बनी हुई है मुझे ऑल्टर करनी है। ऑल्टर मतलब कुछ चेंज करना है इसमें, जैसे कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए मेरे पास एक और इसको ईमेल आईडी भी मुझे लेना है। मैंने टेबल तो बना ली बट बाद में मुझे पता चला यार मैं ईमेल आईडी लेना तो भूल ही गया। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं इसको ऑल्टर कर दूंगा। तो उसके लिए Alter Command क्या है, A L T E R alter table. And जो भी कीवर्ड होते हैं, जैसे आपके ऑल्टर हो गए, INSERT हो गए, क्रिएट हो गए, या जितने भी डेटा टाइप्स हैं, तो ये सारे कीवर्ड होते हैं। तो उसमें क्या करना है हमको उन कीवर्ड के लिए, वो आप हमेशा इनको कैप्स में लिखो। जैसे यहाँ पे कैपिटल लेटर्स में लिखे हैं तो एज अ गुड प्रैक्टिस हमेशा इसको कैपिटल लेटर्स में लिखो। वैसे जो आपकी सीक्वल है वो केस सेंसिटिव नहीं है, अगर मैं इसको स्मॉल में भी लिखता हूँ कोई इशू नहीं है। केस सेंसिटिव मतलब कि ऐसा नहीं है आपको कैपिटल में ही लिखना है, आप स्मॉल में भी लिख सकते हो, ये होता है। But as a good practice आप जितने भी सीक्वल के कीवर्ड्स हैं आप उसको कैपिटल लेटर्स में लिखो। Okay, so alter table and then name of the table. Name of the table क्या है मेरा, स्टूडेंट्स। अब मेरे को एक नया कॉलम ऐड करना है इसमें, तो I will write add now column name email. Okay, मेरे को ईमेल करना है और इसका मैं बोल रहा हूँ varchar data type, because जब भी मैं कॉलम ऐड करूंगा तो मुझे उसका डेटा टाइप भी देना होता है, वेरकेयर फिफ्टी। ओके, ये मेरा एक नया कॉलम ऐड हो गया। सी यहाँ पे आ गया command completed successfully, it means आपका ये बन चुका है। तो अगर हमने लास्ट टाइम बोला था S P underscore help, S P underscore help हमारा फंक्शन होता है जो हमें बताता है हमारा स्ट्रक्चर क्या है टेबल का। तो अब मैं यही कमांड यूज में लूंगा and then you will see हमारा एक और ईमेल ऐड हो गया होगा इसमें।
देखिए अब यहाँ पे एक और आ गया ईमेल जो पहले नहीं था, तो अब हम, हमारे एक और कॉलम ऐड हो गया है और हमने ALTER टेबल करा है। अब मान लीजिए तो अगर मैं यहाँ पे अभी सेलेक्ट करूंगा तो क्या आएगा, यस ईमेल नल आएगा, because हमने ईमेल की वैल्यू पास ही नहीं करी है, राइट। ईमेल सारे नल आ रहे हैं यहाँ पे। तो दूसरा क्या है और क्या हम ALTER कर सकते हैं, जो भी आप देख देख रहे हैं यहाँ पे वो सब कुछ ALTER हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल हमको एक पूरा कॉलम ही डिलीट करना है, ये जो सेमेस्टर है मेरे को नहीं चाहिए, ये मुझे डिलीट करना है। तो मैं क्या करूंगा, again I will write alter table, syntax मेरा सेम रहेगा, ये जो मेरा सिंटेक्स है ये मेरा हमेशा सेम रहेगा फर्स्ट लाइन। उसके बाद मैं बोलूंगा ड्रॉप कॉलम और नेम ऑफ the column, तो नेम ऑफ the column है मेरा सेमेस्टर, ठीक है। इसको चला दूंगा तो मेरा कॉलम ड्रॉप हो जाएगा। देखो अब मैं यहाँ पे दोबारा से रिट्रीव करता हूँ रिकॉर्ड्स, तो you will not see the column semester, ठीक है। सेमेस्टर मैंने डिलीट कर दिया। और क्या ALTER हो सकता है, अब मान लीजिए मेरा ये था वेर केयर ट्वेंटी फाइव ब्रांच, अच्छा ब्रांच ओके वेर केयर ट्वेंटी फाइव। अब मेरे को लग रहा है नहीं मेरी ब्रांच का नेम तो बहुत बड़ा है, वो ट्वेंटी फाइव कैरेक्टर से ज्यादा है, तो वो इसमें आ नहीं पाएगा, तो उसके लिए मैं इसको बढ़ा भी सकता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं इस कॉलम को ALTER करूंगा। So again I will write alter table, ये कॉमन रहेगा पहला ना, alter table and the name of the column table sorry, ठीक है। इसके बाद ALTER कॉलम, और कौन सा कॉलम आप ALTER करना चाहते हो, मैं करना चाहता हूं ब्रांच, ब्रांच को मैं करना चाहता हूं वेर केयर फोर्टी, because मेरे ब्रांच का नेम बहुत बड़ा हो गया, मेरी कोई नई ब्रांच चाहिए उसका नेम बहुत बड़ा है, तो मैं इसको फोर्टी चेंज कर दूंगा। तो मैं इसको रन करता हूं। अब इसके बाद मैं देखता हूं एस पी अंडरस्कोर हेल्प में, because ये मुझे स्ट्रक्चर बताता है टेबल का। तो आप देखिए यहाँ पे फोर्टी ब्रांच जो है अब हमारा लेंथ चेंज हो गया फोर्टी। तो इस तरह हम ALTER कर सकते हैं। तो हमने देखा हम INSERT कैसे कर सकते हैं और अब हमने देखा ALTER कैसे कर सकते हैं। लास्ट चीज है Update कैसे करें। तो ये हमारे रिकॉर्ड्स हैं। अब मान लीजिए जहां पे भी मेरी ब्रांच है और जहां पे भी लेट सपोज मेरा सरनेम है शर्मा, ओके, वहां पे मेरे को ब्रांच चेंज करनी है और या फिर मुझे वहां पे ईमेल डालना है Sharma dot Sharma at the rate Gmail dot com, okay, something like that. So how to do that one, कोई भी एग्जांपल आप ले लीजिए। तो उस केस में क्या कर रहा हूं मैं, Update कर रहा हूं, जो भी रिकॉर्ड्स हैं उसको मैं Update कर रहा हूं। सो Update, फिर आपको टेबल नेम देना है, उसके बाद आपको सेट लिखना है। तो ये आपका सिंटेक्स है, Update टेबल नेम सेट, और क्या सेट करना है आपको, set email equals to let's say Sharma at the rate Gmail dot com. कुछ आर्बिट्री वैल्यू ले रहा हूँ, कुछ भी ले सकते हैं। इसके अलावा मेरे को लेट से फर्स्ट नेम भी चेंज करना है, ठीक है, मुझे फर्स्ट नेम भी चेंज करना है दोनों का। फर्स्ट नेम इक्वल्स टू, अभी यहाँ पे क्या है, एक का विवेक है एक का अमित है, मुझे चेंज करके करना है Bobby. Where see where we will see again detail में, पर आप अभी ये समझिए वेयर आता है फिल्टर करने के लिए, जो भी आपको रिकॉर्ड्स फिल्टर करने हैं उसके लिए आप वेयर यूज में लेते हैं। Where last name equals to Sharma. तो अब इसको हम रन करते हैं। Two rows affected, why? Because हमारे दो रो में हमारा सरनेम शर्मा था। इसको दोबारा से सेलेक्ट करते हैं तो देखिए जहां जहां हमारा शर्मा था वहां पे क्या हुआ, वहां पे हमारा फर्स्ट नेम चेंज हो गया, राइट। अब आपको लग रहा है यार ये तो गलती हो गई हमसे, because दो स्टूडेंट का सेम नेम तो हो नहीं सकता, आपको सिर्फ ये वाला अपडेट करना था, आपने दोनों कर दिए। कोई बात नहीं, इस बार हम क्या करेंगे, वेयर, ओके दोबारा let me copy this one, मैं इसको कॉपी करता हूँ। अब मैं बोलूँगा वेयर स्टूडेंट आईडी, ठीक है, जहां पे student I D one zero three है वहां पे मेरे को चेंज नहीं करना था, वहां पे मेरा नेम जो भी नाम था मुझे अभी याद नहीं, बट let's say वहां पे मेरे को नेम डालना है first name equals to Ajay and last name मैं चेंज नहीं कर रहा, ईमेल मैं चेंज कर देता हूँ, email equals to A B C at Gmail dot com. ठीक है, तो दोबारा मैं इसको चलाऊंगा तो इस बार एक रो इंपैक्ट हुई है because student I D one zero three एक ही बार था मेरी टेबल में। अब मैं इसको चलाऊंगा तो आप देखिए यहाँ पे हमारे स्टूडेंट आईडी जो था, जो पहले बॉबी था वो अजय हो गया और यहाँ पे ईमेल आईडी भी चेंज हो गया। तो हमने क्या देखा यहाँ पे, हमने देखा हम कैसे INSERT कर सकते हैं, हम कैसे ALTER कर सकते हैं जो ऑलरेडी टेबल बनी हुई है उसमें कुछ भी, इधर आपको टेबल का कॉलम ड्रॉप करना हो, चेंज करना हो कुछ उसमें, या फिर आपको ऐड करना हो नया कॉलम। उसके बाद हमने देखा हम टेबल कैसे अपडेट कर सकते हैं, बट रो वो बनी हुई होनी चाहिए, उसमें हम वेयर कंडीशन लगाते हैं, फिल्टर करते हैं रिकॉर्ड और वैल्यूज नई सेट के थ्रू डाल देते हैं। तो आशा करता हूं आपको आज का tutorial अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों आपने कुछ नया सीखा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए एंड मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूं। Thank you, bye bye.